हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आपकी पढ़ाई बहुत ही अच्छी चल रही होगी। तो दोस्तों आज मैं फिर से आपके सामने 30 क्वेश्चन जीके जी GK GS से संबंधित लेकर आया हूं, जो कि हमारे बहुत सारे एग्जामों में पूछे जा सकते हैं और ये क्वेश्चन हमारे लिए महत्वपूर्ण सिद्ध हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, पहला क्वेश्चन से हम शुरुआत करते हैं। आप मेरे साथ साथ इन क्वेश्चंस को हल कर सकते हैं और एक पेज पर आप एक से लेकर तीस तक का नंबरिंग करिए और मेरे साथ साथ इन क्वेश्चंस को हल करिए और मुझे बताना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना किस मंत्रालय के अंतर्गत आती है? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका सी नंबर, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय। तो दोस्तों इसके बारे में मैं आपको बता दूं कि ये जो योजना है ये प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा जनवरी 2017 में शुरू की गई थी। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब हम लोग। स्वच्छ सर्वेक्षण 2017 में किस शहर को देश का सबसे स्वच्छ शहर माना गया है? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका डी नंबर, इंदौर। दोस्तों यहाँ मैं आपको बता दूं कि पहले नंबर पे इंदौर को रखा गया है, दूसरे में भोपाल को, तीसरे में विशाखापट्टनम, चौथे पे सूरत और पांचवें पे मैसूर आता है। ठीक है, तो दोस्तों <clears throat> थोड़ा आप चाहें तो इसका सीक्वेंस को जो मैंने बोला है आप कहीं नोट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय तथा स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय, इसके अलावा मानव संसाधन एवं विकास मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से चलाई गई योजना है। इसमें से कौन सी ऐसी योजना है जो इन तीनों मंत्रालयों द्वारा संयुक्त रूप से चलाई गई है? तो दोस्तों आप इसका आंसर देखिए, इसका आंसर है सी नंबर, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना। दोस्तों इस पे मैं पहले भी मैंने इन क्वेश्चंस को आ, अपने GK GS में यूज़ किया हुआ है, अलग-अलग तरीके से क्वेश्चंस को बनाया गया है। ठीक है, तो दोस्तों इसके लिए मैं फिर से आपको बता देता हूँ कि 25 जनवरी 2015 को पानीपत से इसकी शुरुआत की गई थी। और ये क्वेश्चन आपका करंट अफेयर्स में इसलिए शामिल हो सकता है कि ये जो योजना थी ये 161 जिलों में अब तक लागू हो चुकी है और प्रधानमंत्री जी ने 8 मार्च 2018 को इस योजना को 600 जिलों जिलों में विस्तृत किया है, यानी कि और ज़्यादा विस्तृत करने की घोषणा कर दी है 600 जिलों में। ठीक, तो इसलिए ये थोड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है। कब किया ऐसा? 8 मार्च 2018 को। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 4, <clears throat> ट्रिपल तलाक एग्जामिनिंग फेथ नामक चर्चित पुस्तक के लेखक हैं। तो इनमें से किसने इस पुस्तक को लिखा है? तो इसका आंसर है सलमान खुर्शीद, यानी कि बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। विश्व युवा कौशल दिवस मनाया जाता है। तो दोस्तों इसका आंसर है आपका 15 जुलाई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 6, महिला हॉकी एशिया कप 2017 में उपविजेता टीम रही। ध्यान दीजिएगा, उपविजेता की मैं बात कर रहा हूं कि कौन सी उपविजेता टीम रही है। तो दोस्तों इसका आंसर है आपका चीन। ठीक, चीन जो है उपविजेता था और विजेता जो चीन टीम थी वो थी भारत। भारत ने दूसरी बार इस प्रतियोगिता को यानी कि महिला एशिया कप को जीता था। ठीक है, हॉकी जो कप था उसको। और यदि तीसरे नंबर की बात करें तो दक्षिण कोरिया तृतीय स्थान पर आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 7, योग के आविष्कारक कौन हैं? तो दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है आपका और आपको एक बार में याद हो जाएगा यदि आपको ये क्वेश्चन नहीं याद है, पतंजलि। ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 8, जौनपुर नगर की स्थापना किसने की थी? तो दोस्तों इसका आंसर है फिरोज शाह तुगलक। ठीक, यानी कि बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 9, किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार के रूप में समाप्त कर दिया गया है? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका 44वां संशोधन, यानी कि ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फाहियान भारत में कब आया था? दोस्तों इसका आंसर है 399। ठीक है, 399 ईस्वी में ये भारत आया था और ये एक चीनी यात्री था और चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में ये भारत आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस जिले में मारा मृदा मार मृदा पाई जाती है? ठीक, तो दोस्तों इसका आंसर है आपका झांसी, सी नंबर। देखिए बुंदेलखंड का जो क्षेत्र है वहां पे ये मार मृदा पाई जाती है, तो इसका आंसर आपका हो गया झांसी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 12, निम्नलिखित में से कौन एक भारतीय संविधान के अंतर्गत आपात की घोषणा का आधार नहीं हो सकता? ठीक है, ध्यान दीजिएगा, नहीं हो सकता। तो आंतरिक अशांति ये आपका भारतीय संविधान के अंतर्गत आपात की घोषणा का आधार नहीं हो सकता। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 13, प्रतिष्ठित टायलर पुरस्कार किस क्षेत्र में प्रदान किया जाता है? दोस्तों इसका आंसर है पर्यावरण सुरक्षा, यानी कि आपका डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ब्रिटिश सरकार द्वारा लंदन में भारतीय नेताओं का प्रथम गोलमेज सम्मेलन कब बुलाया गया? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका 1930। 12 नवंबर 1930 में लंदन में प्रथम गोलमेज सम्मेलन का आयोजन हुआ था। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 15, भारत के संविधान में मौलिक कर्तव्य कितने हैं? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका 11, यानी कि डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय पेटेंट कानून कब लागू हुआ? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका 20 अप्रैल 1972, ठीक है, यानी कि सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Why I am a Hindu नामक पुस्तक के लेखक हैं। इस पुस्तक को किसने लिखा है? दोस्तों ये बुक अभी चर्चित पुस्तकों में से है, इसलिए आप इनको जरूर देखिएगा। तो इसका आंसर है आपका A number, Shashi Tharoor. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 18, जीव मिल्खा सिंह किस खेल के लिए जाने जाते हैं? दोस्तों थोड़ा सा यहाँ पे आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है, जीव लगा हुआ है, मिल्खा सिंह नहीं, सिर्फ मिल्खा सिंह नहीं है, ठीक है। तो इसका आंसर है आपका गोल्फ। और आप सही अंदाज़ा लगा रहे हैं कि ये जो अपने रेसर थे, यानी कि जो धावक मिल्खा सिंह थे, उनके ये पुत्र हैं और ये भारत के पहले प्रोफेशनल गोल्फ प्लेयर हैं। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 19, निम्नलिखित में से किसका उपयोग विस्फोटक के उत्पादन में किया जाता है? तो दोस्तों यहाँ पे आंसर है आपका ग्लिसरॉल, यानी कि ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 20। देखिए दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ सिस्टर, ठीक है, S I S T E R, sister का कूट है 2 1 2 3 4 5, ठीक, तथा ए सी आर का कूट है इतना। तो इसमें पूछ रहा है अरेस्ट का क्या होगा, A double R E S T का कूट क्या होगा। तो दोस्तों देखिए एस एस, हम यहाँ पे ध्यान दे रहे हैं कि एस और एस इन दोनों के लिए टू वर्ड टू का यूज़ हुआ है, आई के लिए 1 का, टी के लिए 3 का, ई के लिए आपका यहाँ पे 4 और आर के लिए 5। तो आप इसी तरीके से देख लीजिए कि यहाँ पे ए के लिए 6, तो जब यहाँ पे हम नोट करेंगे तो यानी कि ए के लिए क्या हो जाएगा, ए के लिए 6, ए के लिए हमारा आ जाएगा, देखिए मैं इधर लिखते रहा हूँ, ए के लिए हो गया 6, आर के लिए देखिए यहाँ पे दे रखा है, ये रहा आर, आर के लिए यहाँ दे रखा है 5, फिर, फिर आर के लिए फिर फाइव। तो इस तरीके से जब आप पूरा कूट मिलाएंगे तो आपका आंसर आ जाएगा इसमें six five five four two three, यानी कि आपका बी नंबर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। जो चौदहवां फीफा क्लब विश्व कप फुटबॉल प्रतियोगिता दो हज़ार सत्रह का आयोजन हुआ था, उसका विदे-, उसका विजेता देश कौन सा था? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका स्पेन, यानी कि ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ऑक्सीजन जो प्रकाश संश्लेषण से उत्पन्न होती है वो आती है, तो इसका आंसर होगा आपका जल से। ठीक, यानी कि ए नंबर। थोड़ा सा यहाँ मैं आपको बता दूं कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया एक उपचयन और अपचयन क्रिया होती है। इसमें जल का उपचयन ऑक्सीजन के बनाने में होता है और कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन शर्करा के निर्माण में होता है। ठीक है, तो थोड़ा सा इसको समझने के लिए है। ठीक, तो ऑक्सीजन जो प्रकाश संश्लेषण में उत्पन्न होती है वो आती है कहाँ से? जल से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए, बहुत ही आसान भी है। निम्नलिखित को तार्किक क्रम में व्यवस्थित कीजिए और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर दीजिए। तो दोस्तों यहाँ थोड़ा सा आपको ध्यान देना है कि सर्वप्रथम क्या आएगा। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले आएगा बिंदु। ठीक, बिंदु के बाद आएगा आपका सबसे पहले ये, फिर आएगा आपका रेखा, और फिर रेखा के बाद क्या आएगा, जब दो रेखाएं मिलेंगी तो बनेगा कोण, और कोण के बाद क्या आएगा, बनेगा आपका त्रिभुज, और त्रिभुज के बाद क्या आएगा, बनेगा आपका आयत। तो आपका ये सीक्वेंस बनेगा, इसलिए सीक्वेंस बना आपका four two five three one, यानी कि बी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर। दुग्ध प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम है। तो दोस्तों इसका आंसर है आपका रेनिन, यानी कि सी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी फाइव नंबर। भाषाई आधार पर भारत में सर्वप्रथम किस राज्य का गठन किया गया? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका आंध्र प्रदेश, यानी कि डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चंपा किस महाजनपद की राजधानी थी? दोस्तों ये क्वेश्चन भी आपका बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखिए इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ, इसका आंसर है अंग। ठीक, और मैं यहाँ थोड़ी सी चीज़ आपको बताना चाहता हूँ कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व में किसकी कौन सी राजधानी थी। चंपा जो थी वो अंग की राजधानी थी, ठीक है। अयोध्या यानी कि श्रीवस्तु, श्रीवस्ती ये कौशल की राजधानी थी। गिरिव्रज यानी कि राजगृह ये मगध की राजधानी थी। और वैदेह यानी कि मिथिला ये वाज्य की राजधानी थी। तो ये आप चाहें तो आप कहीं पे इसको नोट भी कर सकते हैं। जितने भी ये महाजनपद थे तीन चार, इनका मैंने आपको बता दिया कि इनकी राजधानी कौन कौन सी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आपका 27 है, किस फर्म के चल लागत, किसी फर्म के चल लागत पूंजी में निम्नलिखित में से क्या शामिल नहीं है? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका भूमि राजस्व, ठीक। तो भूमि राजस्व जो होता है वो आपका चल लागत पूंजी में शामिल नहीं होता, यानी कि आपका डी नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका 28। हाँ, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। देखिए, राम उत्तर पश्चिम 4 किमी पैदल चलता है और फिर 3 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम चलता है, ठीक। अब बताना है आपको कि प्रस्थान बिंदु से वह कितनी दूरी पर है। दोस्तों ये क्वेश्चन एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है। यदि आपने थोड़ा सा मैथ का ध्यान देंगे ना, पाइथागोरस प्रमेय आपको पढ़ी होगी, तो आप बस 2 3 इसका आंसर 5 ही होता है। तो इसका आंसर होता है आपका, ये समझ लीजिए कि डी। आप देखते ही इसको पहचान लेंगे कि पाइथागोरस प्रमेय में 2 ए 4 3 और इसके बाद 5 ही आता है। लेकिन इसको यहाँ पे प्रूफ करने के लिए वो बच्चे जिन्होंने मैथ पे उतना ध्यान नहीं दिया होगा, तो उनके लिए मैं आपको बता दूं कि जब आप इसको देखेंगे, यानी कि उत्तर पश्चिम में आपका 4 किलोमीटर, ठीक, तो आपका ये बनेगा लाइन ऐसे, ठीक है। फिर इसके बाद है आपका दक्षिण पश्चिम 3, तो ये बनेगा, ठीक। और इसके बाद जब आप, अब पूछा जा रहा है आपसे कि इस बिंदु से इस बिंदु तक की दूरी कितनी होगी, तो ये दूरी होगी इतनी, ठीक। तो यानी कि आपकी ये हो गया 4, ये हो गया 3 और ये आपका निकालना है, ठीक। तो पाइथागोरस प्रमेय में हम लोग क्या करते हैं कि यदि हम इन सबको ए बी सी डी के तरीके से मान लें, ये ए हो गया, इसको हम ओ मान लेते हैं, इसको हम सी मान लें, कुछ भी मान लेते हैं, तो इसमें जब ए सी निकाला जाएगा, ए सी, तो होता क्या है पाइथागोरस प्रमेय में कि ए सी का स्क्वायर, ये स्क्वायर इक्वल टू ओ ए का स्क्वायर प्लस ओ सी का स्क्वायर, ये होता है। अब आप देखिएगा जब आप इस लाइन को नोट कर लें और जब इसके बाद आप इसको नोट करेंगे तब क्या होगा, ठीक है। तब आप इसको नोट करेंगे A C square equal to फोर, फोर का स्क्वायर जब करेंगे तब क्या होगा, सिक्सटीन प्लस थ्री का स्क्वायर करेंगे तो क्या आ जाएगा, नाइन आ जाएगा। जब आप इन दोनों को जोड़ देंगे तो आ जाएगा आपका ट्वेंटी फाइव, ठीक। और यहाँ पे आपका लिखा है ए सी स्क्वायर, और जब ए सी हो जाएगा तो ये चीज़ हो जाएगी अंडर रूट, यानी कि फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव, इसलिए आ गया आपका पाँच। ये इस तरीके से आप कर सकते हैं, आप सीक्वेंस से इसी तरीके से लिखते जाइए, आपका आंसर हो जाएगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन मैंने इसीलिए आपको रखा है कि आप इस चीज़ को समझ सकें कि कठिन नहीं है, ठीक है। चलिए तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो दोस्तों ये जब आप कानपुर से इलाहाबाद की, लखनऊ की तरफ जाएंगे तो उन्नाव पड़ता है, उन्नाव जनपद में ये आपका ज़िले में आपका पड़ता है, ठीक। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखते हैं, मुडिया पूर्णिमा मेले का आयोजन कहाँ किया जाता है? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका गोवर्धन, ठीक। थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पे बता दूं कि जो मुडिया पूर्णिमा मेले का आयोजन है ये आषाढ़ मास में किया जाता है, ठीक। आषाढ़ मास की जो पूर्णिमा होती है उसके दिन, पूर्णिमा यानी कि गुरु पूर्णिमा, उस दिन पे इसको आयोजित किया जाता है और ये मथुरा वृंदावन में इसका आयोजन अच्छी तरीके से होता है, तो इसलिए इसका आंसर हो गया आपका गोवर्धन, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद है कि आपको आज के क्वेश्चंस बहुत अच्छे लगे होंगे। तो दोस्तों आप यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो आप इसको शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, लाइक भी करिएगा, और यदि आपको कोई कमेंट करना है तो आप नीचे इसके लिए मुझे बता सकते हैं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो तक इंतज़ार करते हैं और जल्दी मैं आपके लिए दूसरा वीडियो लेके आऊँगा। बेस्ट ऑफ लक, अपनी पढ़ाई को आप जारी रखिए और दोस्तों सिलेक्शन ज़रूर मिलेगा, बस आप लगे रहिए।